हेलो डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का फिर से welcome है। आज हम करेंगे एक्सरसाइज 4.3। फर्स्ट क्वेश्चन है, देखिए ऐड द फॉलोइंग पॉलिनोमियल्स। तो यहाँ पे देखिए दो पॉलिनोमियल्स आपको दिख रहे हैं सामने, इन दोनों को हमें ऐड करना है। अब देखिए जब हम ऐड करते हैं तो कुछ चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। तो पहले तो हम इसको लिख लेते हैं two x square plus x plus one, ठीक है। इसको हमें ऐड करना है इसके साथ, तो यहाँ पहले ब्रैकेट में लिखेंगे three x square plus four x plus five, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इसका ब्रैकेट ओपन करेंगे और जब भी पॉलिनोमियल्स का एडिशन होता है तो जो एक्स स्क्वायर वाला है वो एक्स स्क्वायर के साथ ऐड होगा, जो सिंपल एक्स वाला जो कोफिशिएंट है वो एक्स के साथ ऐड होगा और जो कांस्टेंट टर्म है वो कांस्टेंट के साथ ऐड होगा। तो इसको हम ऐसे लिखेंगे टू एक्स स्क्वायर, इसके साथ में हम लिख लेंगे थ्री एक्स स्क्वायर को, फिर ये वाला एक्स लिखेंगे और इसके साथ ये वाला फोर एक्स लिखेंगे और फिर ये वाला वन लिखेंगे और उसके साथ में ये फाइव लिखेंगे। अब देखिए two x square plus three x square ये बन जाएगा five x square, x plus four x ये भी बन जाएगा फाइव और एक्स और वन प्लस फाइव ये हो गया सिक्स। अब हम नेक्स्ट वाला करते हैं, इसको हमें ऐड करना है। तो देखिए इसको पहले लिख लेते हैं eight p square minus three p plus four, इसके बाद में प्लस साइन लगा के ब्रैकेट में अगला पॉलिनोमियल लिखेंगे three p cube minus four p plus seven. अब इसके बाद अगले स्टेप में हमें क्या करना है, ब्रैकेट को ओपन कर लेना है और उसके साथ ही साथ देखिए क्या करना है आपको, यहाँ पे एट पी स्क्वायर है बट इसमें पी स्क्वायर वाला टर्म है ही नहीं, तो एट पी स्क्वायर के साथ कुछ भी ऐड नहीं होगा। वैसे यहाँ थ्री पी क्यूब है, ठीक है, इसकी पावर थ्री है जो क्यूब होता है, और कोई यहाँ पे पी क्यूब वाला टर्म ही नहीं है, तो इसमें भी कुछ भी ऐड नहीं होगा। और जब हम लिखते हैं एक पॉलिनोमियल को तो decreasing order of power of variable में लिखते हैं, तो यानी जिस वेरिएबल का पावर सबसे ज़्यादा उसको पहले लिखते हैं, फिर उससे कम पावर वाला लिखेंगे। तो देखिए जो हाईएस्ट पावर है यहाँ पी का थ्री है, तो इसको हम पहले लिखेंगे थ्री पी क्यूब। अब इसमें कुछ भी प्लस नहीं होगा क्योंकि और कोई टर्म नहीं है पी क्यूब वाला। उसके बाद हम ये लिखेंगे एट पी स्क्वायर, ठीक है। इसके बाद हम ये लिखेंगे माइनस थ्री पी और उसके बाद ये लिखेंगे माइनस फोर पी, फिर फोर और लास्ट में सेवन। देखिए इसमें तो कोई चेंजेस नहीं है, three p cube plus eight p square, ये थ्री पी और थ्री पी दोनों माइनस फोर पी दोनों माइनस में ऐड हो जाएंगे तो ये बन जाएगा माइनस सेवन पी और फोर प्लस सेवन होता है इलेवन।
चलिए अब नेक्स्ट वाला करते हैं। तो देखिए थोड़ा सा लंबा है यहाँ पे पॉलिनोमियल, ये क्यूबिक पॉलिनोमियल है, पावर थ्री है। तो हम क्या करेंगे, पहले लाइन से इसको लिख लेते हैं। Minus five x cube plus nine x square minus five x plus seven. उसके बाद अगला लिखेंगे प्लस, यहाँ ब्रैकेट लगा लेंगे तो ये हो जाएगा माइनस साइन है यहाँ पहले, तो यहाँ माइनस टू एक्स स्क्वायर लगा लेंगे, फिर हो जाएगा plus seven x cube minus three x, फिर माइनस एट। अब हम अगले स्टेप में ये ब्रैकेट को ओपन करेंगे, ये इधर वाला को ऐसे ही लिखेंगे minus five x cube plus nine x square minus five x plus seven, फिर माइनस ब्रैकेट ओपन करेंगे, देखिए माइनस और प्लस माइनस हो जाएगा ये, बाकी कोई चेंजेस नहीं आएगा अंदर के साइन में। Minus two x square plus seven x cube minus three x minus eight. अब देखिए हमको क्या करना है, जो हाईएस्ट पावर है उसको पहले लिखना है। हाईएस्ट पावर यहाँ क्या है, क्यूब है, एक्स क्यूब ये है और ये है, तो इनको पहले लिख लेंगे साथ में, माइनस फाइव एक्स क्यूब फिर प्लस सेवन एक्स क्यूब। इसके बाद हम स्क्वायर वाला लिखेंगे प्लस नाइन एक्स स्क्वायर और ये माइनस टू एक्स स्क्वायर, फिर हम एक्स वाला लिखेंगे माइनस फाइव एक्स और इधर माइनस थ्री एक्स, फिर हम कांस्टेंट टर्म यानी सेवन और एट को लिखेंगे प्लस सेवन माइनस एट। अब इसको हम सॉल्व करते चलेंगे। देखिए minus five and plus seven हो गया टू, और ये सॉरी ये इस क्यूब है, यहाँ पे मिस्टेक है, हाँ। तो अब ये देखिए minus five x cube and plus seven x cube, तो माइनस फाइव प्लस सेवन हुआ टू, तो यहाँ लिखेंगे हम टू एक्स क्यूब, ठीक है। अब इधर देखिए nine x square minus two x square, तो नाइन माइनस टू होता है सेवन, इसलिए यहाँ लिखेंगे हम सेवन एक्स स्क्वायर। अब यहाँ अगले में देखिए minus five x and minus three x, दोनों ही माइनस है तो ऐड हो जाएगा, फाइव प्लस थ्री होता है एट और साइन आएगा माइनस का, तो ये हो गया माइनस एट एक्स और लास्ट में सेवन माइनस एट हो गया माइनस वन। तो ये है हमारा आंसर। चलिए अब सेकंड क्वेश्चन करते हैं। यहाँ पे क्या लिखा है, add the following polynomials find the degree of the resultant polynomial. तो देखिए यहाँ पे तीन पॉलिनोमियल है, एक ये है, दूसरा ये है, तीसरा ये। तो तीनों को हमें प्लस करना है आपको। तो जब हम प्लस करेंगे तो आपको ये ध्यान रखना है जो सेम वेरिएबल वाले हैं उनको एक साथ जोड़ना है। तो जैसे वाई स्क्वायर वाले वाई स्क्वायर वाले से ही जोड़ेंगे, तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले वाई स्क्वायर वालों को एक साथ लिख लेते हैं। तो थ्री वाई स्क्वायर, ये टू वाई स्क्वायर और इधर हो गया माइनस वाई स्क्वायर, ठीक है। फिर वाई वाले को लिखेंगे, इधर देखिए टू वाई है, इधर वाई वाला है एट वाई, और इधर है माइनस वाई। अब बिना वेरिएबल वाला यानी कांस्टेंट टर्म लिखेंगे तो यहाँ पे है माइनस फाइव, यहाँ पे है प्लस फाइव और यहाँ पे कोई कांस्टेंट टर्म है ही नहीं, तो इसको लिखने की ज़रूरत नहीं। अब इसको सॉल्व करेंगे, देखिए थ्री प्लस टू हो गया फाइव, फाइव माइनस वन यानी फोर, तो ये हो गया फोर वाई स्क्वायर डायरेक्टली लिखेंगे। अब यहाँ पे टू प्लस एट हो गया टेन और टेन माइनस वन हो गया नाइन, तो ये हो गया प्लस नाइन वाई। फिर माइनस फाइव प्लस फाइव ये ज़ीरो हो गया, तो ज़ीरो को लिखने की ज़रूरत नहीं है, तो ये है हमारा फाइनल आंसर। और इस इक्वेशन में जो हाईएस्ट पावर है y की वो है टू, तो इसका डिग्री भी हो गया टू। अब इसका नेक्स्ट वाला करेंगे तो देखिए यहाँ पे जो हाईएस्ट पावर है वेरिएबल r है और उसकी हाईएस्ट पावर टू है, ठीक है, थ्री वाला कोई भी नहीं है। तो सबसे पहले हम आर स्क्वायर वाले टर्म को लिख लेंगे, तो इसमें से आएगा माइनस थ्री आर स्क्वायर, इसमें से आएगा आर स्क्वायर और इसमें से भी आएगा आर स्क्वायर. अब केवल आर वाले को लिखेंगे हम, तो ये है seven r plus seven r. यहाँ पे देखिए कोई आर वाला टर्म है ही नहीं, तो उसको लिखने की ज़रूरत ही नहीं है, बट यहाँ पे है माइनस थ्री आर. अब हम कांस्टेंट टर्म को लिखेंगे तो यहाँ कांस्टेंट टर्म है फाइव, यहाँ पे कांस्टेंट टर्म है सेवन, यहाँ पे कांस्टेंट टर्म हो गया फाइव, ठीक है। अब इसको सॉल्व करेंगे, देखिए minus three plus one plus one, इसको आप सॉल्व करेंगे तो आंसर आएगा माइनस वन, और माइनस वन के साथ आप आर स्क्वायर लिखेंगे तो सिंपली माइनस आर स्क्वायर लिख सकते हैं, ठीक है। अगले में four three seven minus three होता है फोर, तो यहाँ लिखेंगे फोर are और five plus seven plus five, तो इसको जोड़ने पे आएगा सेवनटीन। तो ये हुआ हमारा फाइनल आंसर। और क्योंकि इसमें पावर टू है एक्स की, सॉरी are की, तो इसका डिग्री भी होगा टू। अब नेक्स्ट वाला करते हैं, तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले देखना हाईएस्ट पावर एक्स की क्या है। तो देखिए हाईएस्ट पावर एक्स की थ्री है, तो जो एक्स की पावर थ्री वाले हैं उनको पहले हम लिखेंगे, तो पहले इसी को लिखेंगे फाइव एक्स क्यूब। यहाँ पे देखिए एक्स क्यूब है ही नहीं, तो यहाँ से आपको एक्स क्यूब को लिखने की ज़रूरत नहीं, इसको छोड़ देना है। आगे बढ़ेंगे, यहाँ पे माइनस टू एक्स क्यूब है, तो यहाँ पे लिख लेंगे माइनस टू एक्स क्यूब। अब इसके बाद हम एक्स स्क्वायर वाला लिखेंगे, तो ये है माइनस थ्री एक्स स्क्वायर, यहाँ पे सेवन एक्स स्क्वायर है तो प्लस में आ जाएगा सेवन एक्स स्क्वायर, और यहाँ पे यहाँ पे एक्स स्क्वायर है ही नहीं तो फिर छोड़ देना है इसको। अब उसके बाद केवल एक्स वाला, ये है फोर एक्स, तो प्लस फोर एक्स लिखेंगे, यहाँ पे है माइनस टू एक्स और यहाँ पे भी है माइनस टू एक्स। अब इसके बाद कांस्टेंट टर्म लिखेंगे तो यहाँ पे है सेवन, ये है प्लस सेवन, फिर इसके बाद इधर है वन, तो ये प्लस वन हो जाएगा, और यहाँ पे कांस्टेंट टर्म है ही नहीं तो इसको छोड़ देना है। अब यहाँ पे देखिए five x cube minus two x cube, five minus two होता है थ्री, तो आंसर हो गया थ्री एक्स क्यूब। इसके बाद एक्स स्क्वायर में देखिए यहाँ पे माइनस थ्री और ये प्लस सेवन, तो माइनस थ्री प्लस सेवन तो माइनस ही हो जाएगा, आंसर आएगा प्लस में फोर का एक्स स्क्वायर, ठीक है। अब यहाँ पे एक्स वाला देखिए फोर माइनस टू माइनस टू, तो four minus two minus two होता है ज़ीरो, यानी ये पूरा टर्म हो जाएगा ज़ीरो। तो ये पूरे को लिखने की ज़रूरत ही नहीं है, केवल आपका लास्ट वाला बचेगा सेवन प्लस वन जो कि हो जाएगा एट, तो यहाँ पे लिखेंगे हम एट। तो ये हमारा आंसर है। और इसमें क्योंकि x की हाईएस्ट पावर थ्री है तो इसकी डिग्री हो जाएगी थ्री। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, थर्ड क्वेश्चन। यहाँ पे देखिए सब्ट्रैक्ट करना है, पहले वाले पॉलिनोमियल को दूसरे वाले से सब्ट्रैक्ट करना है। तो बस आपको याद रखना है और ध्यान में भी रखना है कि किसको किससे सब्ट्रैक्ट करना है। तो जिससे नंबर सब्ट्रैक्ट होगा वो पहले लिखा जाएगा और जिसको सब्ट्रैक्ट करना है वो बाद में लिखा जाएगा। तो यहाँ पे हमें इससे सब्ट्रैक्ट करना है इसको, तो ये वाले नंबर को, ये वा-, ये वाले पॉलिनोमियल को पहले लिखेंगे हम। तो हम क्या करेंगे, पहले लिखेंगे seven t cube minus three t square plus two. इसके बाद में हम माइनस साइन लगा के ब्रैकेट लगाएंगे और फिर ये वाला पहला वाला पॉलिनोमियल लिखेंगे, इसको लिखेंगे t square minus five t plus two. अब हम क्या करेंगे, ब्रैकेट ओपन करेंगे और इस ब्रैकेट के बाहर माइनस साइन है तो अंदर के सारे साइन चेंज हो जाएंगे। तो ये बन जाएगा seven t cube minus three t square plus two minus t square, ये बन जाएगा प्लस फाइव टी, फिर ये हो जाएगा माइनस टू। अब हमें क्या करना है, जो टी की सेम पावर है उसको एक साथ लिखेंगे तो टी की हाईएस्ट पावर तो क्यूब है, ये एक ही है तो इसमें कोई चेंजेस नहीं होगा, सेवन टी क्यूब ऐसे ही रहेगा। बट जो स्क्वायर वाला है माइनस टी स्क्वायर है और ये एक माइन, थ्री टी स्क्वायर और टी स्क्वायर है, तो ये दोनों को साथ में लिख लेंगे। फिर केवल टी वाला लिखेंगे तो केवल टी वाला एक ही है फाइव टी, इसके आगे प्लस का साइन है तो प्लस फाइव टी हो गया। अब इसके बाद constant number two and minus two, बस इतना ही बचा है, तो यहाँ लिखेंगे प्लस टू फिर माइनस टू। अब ये देखिए इसको यहाँ सिंप्लीफाइड फॉर्म में लिखेंगे तो seven t cube three t square minus t square, तो ये दोनों प्लस हो जाएगा, थ्री प्लस वन फोर होता है, आंसर माइनस में आएगा minus four t square. Five t में कोई चेंजेस नहीं आएगा क्योंकि एक ही है यहाँ पे इसका टर्म, और टू माइनस टू जीरो हो जाएगा तो उसके आगे लिखने की ज़रूरत नहीं है। तो ये है हमारा फाइनल आंसर। चलिए अब नेक्स्ट करते हैं। तो यहाँ पे इसको सब्ट्रैक्ट करना है इसमें से, तो हम पहले ये वाला लिखेंगे तो two p square minus five plus eleven p minus p cube, फिर माइनस साइन लगा के ब्रैकेट लगाएंगे, फिर ये पॉलिनोमियल लिखेंगे three p minus five p square plus seven plus three p cube. ठीक है, अब ब्रैकेट ओपन करेंगे तो अंदर के सारे साइन चेंज हो जाएंगे, इधर वाला कोई चेंजेस नहीं आएगा इसमें, लेफ्ट साइड में p square minus five plus eleven p minus p cube, यहाँ के अंदर के सारे साइन चेंज हो जाएंगे सब टर्म के, तो ये हो जाएगा माइनस थ्री पी, फिर plus five p square then minus seven then minus three p cube. अब इसके बाद क्या करना है, हाईएस्ट पावर को पहले लिखेंगे तो पी की हाईएस्ट पावर थ्री है तो पी की पावर थ्री वाले पहले लिखेंगे, तो ये है माइनस पी क्यूब और ये है माइनस थ्री पी क्यूब, ठीक है। अब स्क्वायर वाला लिखेंगे तो ये है प्लस टू पी स्क्वायर और ये है प्लस फाइव पी स्क्वायर। अब केवल पी वाला लिखेंगे तो ये है eleven p plus eleven p और है ये माइनस थ्री पी। अब इसके बाद केवल कांस्टेंट टर्म लिखेंगे तो ये माइनस फाइव आ गया और ये दूसरा है माइनस सेवन, ठीक है। अब हमें क्या करना है, सिंप्लीफाई करना है। तो minus p cube minus three p cube ये दोनों प्लस हो जाएंगे माइनस माइनस में और आंसर आएगा माइनस फोर पी क्यूब। यहाँ पे देखिए स्क्वायर में टू और फाइव ऐड हो जाएंगे, प्लस में है दोनों, तो हो गया सेवन पी स्क्वायर। और यहाँ पे देखिए इलेवन माइनस थ्री हो जाएगा, इलेवन माइनस थ्री होता एट, तो ये हो गया एट पी। और लास्ट में माइनस फाइव और माइनस सेवन दोनों नेगेटिव में प्लस हो जाएंगे और आंसर आएगा माइनस ट्वेल्व। तो ये है हमारा आंसर। चलिए अब इसका थर्ड करते हैं। इसको हमें इससे माइनस करना है, इसलिए ये वाला पहले लिखेंगे। तो हम लिखेंगे minus three z square plus eleven z plus twelve z cube plus thirteen. इसके बाद माइनस साइन लगा के इसको लिखेंगे ब्रैकेट में five z cube plus seven z square plus two z minus four. अब ब्रैकेट ओपन करेंगे तो अंदर के सारे साइन चेंज हो जाएंगे और इधर में ऐसे ही रहेगा, इसमें कोई चेंज नहीं होगा। Minus three z square plus eleven z plus twelve z cube plus thirteen. इधर देखिए साइन चेंज हो जाएगा तो ये बन जाएगा minus five z cube minus seven z square minus two z and plus four. अब हम हाईएस्ट पावर वाले z को पहले लिखेंगे, तो यहाँ पे हाईएस्ट पावर थ्री है z की, तो z cube वाला पहले लिखा जाएगा। तो ये पहले आ गया ट्वेल्व जेड क्यूब, फिर माइनस फाइव जेड क्यूब। अब स्क्वायर वाला लिखेंगे तो ये है माइनस थ्री जेड स्क्वायर और इसमें है माइनस सेवन जेड स्क्वायर। अब केवल z वाला लिखेंगे तो यहाँ पे है इलेवन जेड और इसके बाद ये है माइनस टू जेड। अब कांस्टेंट टर्म को लिखा जाएगा तो ये है इलेवन सॉरी थर्टीन और इधर है प्लस फोर। अब इसे सिंप्लीफाई करेंगे तो देखिए five sorry twelve minus five हो गया सेवन, तो यहाँ लिखेंगे सेवन जेड क्यूब। फिर इधर देखिए minus three and minus seven दोनों प्लस हो जाएगा, आंसर आएगा माइनस टेन, साठ में जेड स्क्वायर। अब यहाँ पे इलेवन माइनस टू हो गया नाइन, तो ये बन गया नाइन जेड और थर्टीन प्लस फोर हो जाएगा सेवनटीन। तो ये है हमारा आंसर।
चलिए अब फोर्थ क्वेश्चन करते हैं। देखिए इसमें क्या लिखा, from the sum of this and this, ये दो पॉलिनोमियल का सम करना है, सब्ट्रैक्ट this, यानी पहले दो पॉलिनोमियल को प्लस करके जो आंसर आएगा उसमें से तीसरा पॉलिनोमियल को सब्ट्रैक्ट करना है। तो हम क्या करेंगे, पहले पहले वाले दोनों पॉलिनोमियल को प्लस कर लेंगे। तो इन दोनों में देखिए हाईएस्ट पावर है x की पावर फोर, तो दोनों को पहले लिख लेंगे x की पावर फोर प्लस x की पावर फोर। फिर उसके बाद ये थ्री एक्स क्यूब, तो यहाँ लिखेंगे थ्री एक्स क्यूब, लेकिन यहाँ पे देखिए एक्स क्यूब है ही नहीं तो उसको लिखने की ज़रूरत नहीं है। फिर अगला आएगा एक्स स्क्वायर, तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर नहीं है लेकिन यहाँ पे एक्स स्क्वायर है, तो केवल इसको लिखेंगे माइनस थ्री एक्स स्क्वायर, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पे टू एक्स है तो प्लस टू एक्स लिख लेंगे, यहाँ सिक्स एक्स तो यहाँ सिक्स एक्स लिख लेंगे, फिर कांस्टेंट सिक्स प्लस टू। अब देखिए ये दोनों को प्लस करेंगे तो ये बन जाएगा टू एक्स की पावर फोर, और यहाँ पे देखिए थ्री एक्स क्यूब में कोई चेंज नहीं आएगा और माइनस थ्री एक्स स्क्वायर में भी कोई चेंज नहीं आएगा, चेंज आएगा एक्स में, टू प्लस सिक्स हो गया एट, तो ये हो गया एट एक्स प्लस एट। अब ये जो हमारा आंसर आया है इसमें से हमें सब्ट्रैक्ट करना है ये वाला, तो आपको क्या करना है, इसके आगे आ, लगा लेना है माइनस का साइन और फिर लिखेंगे ये आखिरी वाला polynomial x cube minus three x plus four, ठीक है। अब ब्रैकेट ओपन करेंगे तो इसके अंदर के सारे साइन चेंज होंगे, तो ये हो जाएगा two x four plus three x cube minus three x square plus eight x plus eight. अब ये हो जाएगा minus x cube and plus three x and minus four. तो अंदर के सारे साइन चेंज हो गए। तो अब देखिए जो क्यूब वाला है उसको लिख लेंगे साथ में, और x to the power four में तो कोई चेंज नहीं आएगा, प्लस थ्री एक्स क्यूब, ये वाला है माइनस एक्स क्यूब, ठीक है। एक्स स्क्वायर में कोई चेंज नहीं आएगा क्योंकि इसमें एक्स स्क्वायर है ही नहीं, तो आपका एक्स स्क्वायर यहाँ पे आएगा माइनस थ्री एक्स स्क्वायर। उसके बाद ये एट एक्स लिखेंगे और उसके साथ में इसको लिखेंगे प्लस थ्री एक्स, फिर कांस्टेंट टर्म आ जाएगा एट और इसका माइनस फोर। तो अब इसको फाइनल आंसर लिखेंगे हम टू एक्स की पावर फोर। यहाँ पे देखिए थ्री एक्स क्यूब और एक्स क्यूब ये माइनस होगा तो आंसर आएगा टू एक्स क्यूब, फिर एक्स स्क्वायर में कोई चेंज नहीं, माइनस थ्री एक्स स्क्वायर ऐसे ही रहेगा, फिर eight plus three eleven x हो जाएगा ये, और लास्ट में एट माइनस फोर आंसर हो जाएगा इसका फोर। तो ये है हमारा फाइनल आंसर। चलिए अब हम फिफ्थ क्वेश्चन करते हैं। देखिए इसमें क्या लिखा, if P U, P U एक पॉलिनोमियल है, इसका ये दिया है एक्सप्रेशन, और दूसरा है क्यू यू, ये एक दूसरा पॉलिनोमियल है, तो Find the degree of P U plus Q U, यानी ये दोनों पॉलिनोमियल को प्लस करेंगे तो उसका डिग्री क्या आएगा, सिंपली हमें ये करना है। ठीक है, तो क्या करेंगे, पहले पी यू का जो है इक्वेशन वो लिख लेते हैं, U seven minus U five plus two U square plus one. इसके बाद हम प्लस का साइन लगा के एक ब्रैकेट लगाएंगे, फिर लिखेंगे दूसरा वाला, यू की पावर है यहाँ पे सेवन, then plus you, फिर माइनस you. ठीक है, अब देखिए ब्रैकेट इसका ओपन कर लेते हैं, u की power seven minus u five plus two u square plus one, फिर माइनस you की power seven plus u minus two. अब सेम पावर वालों को हम साथ में लिख लेते हैं, तो u की पावर सेवन माइनस you की पावर सेवन, ठीक है, फिर उसके बाद u की पावर फाइव है तो ये एक ही टर्म है, इसके अलावा और कोई नहीं है। फिर इसके बाद you square वाला एक ही टर्म है, टू you square, इसके साथ और कोई नहीं है। फिर इसके बाद u वाला ये है टर्म प्लस u, तो ये भी सिंगल है, इसके साथ और कोई u वाला टर्म नहीं है। फिर कांस्टेंट टर्म लिखेंगे वन और यहाँ माइनस टू। ठीक है, अब इसको सिंप्लीफाई करेंगे। देखिए u seven minus u seven ये तो कट गया, ये खत्म हो गया। u की पावर फाइव बचा है, माइनस you power five, फिर plus two u square plus u and one minus two होगा माइनस वन। तो ये हमारा है फाइनल आंसर। और यहाँ पे हाईएस्ट पावर है यू की फाइव, यानी इसका डिग्री है फाइव। चलिए अब अ-, अगला क्वेश्चन है, what should be added to this to get the sum as this. मतलब इस पॉलिनोमियल में हम क्या ऐड करें कि आंसर हमें ये मिल जाए। तो आप देखिए इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे। तो आप इसको एक सिंपल एग्जांपल से आप समझो। अगर मैं आपसे बोलूं हम फाइव में क्या ऐड करें कि आंसर आ जाए एट। अब क्योंकि ये छोटा नंबर तो आप बता सकते हैं फाइव में हम थ्री ऐड करेंगे तो आ जाएगा एट। लेकिन अगर बड़ा नंबर हो तो ऐसे केस में हम क्या करेंगे, फाइव में हम क्या ऐड करें कि आ जाए एट, तो ये इसका आंसर आएगा eight minus five. Eight minus five होता है थ्री, तो यानी फाइव में थ्री ऐड करेंगे तो एट आएगा। अब यहाँ पॉलिनोमियल में भी हम यही कॉन्सेप्ट लगाएंगे। इसमें हम क्या ऐड करें कि हमें ये मिल जाए, तो आपको क्या करना है, ये माइनस ये, ये बाद वाला पॉलिनोमियल माइनस पहले वाला पॉलिनोमियल, बस और कुछ नहीं करना है। तो आप क्या करेंगे, पहले ये वाला पॉलिनोमियल लिखेंगे x square minus x plus four, उसके बाद माइनस साइन लगा के पहले वाला पॉलिनोमियल लिखेंगे x cube minus three x square plus six. अब क्या करेंगे, हम ब्रैकेट को ओपन करेंगे तो x square minus x plus four ये हो जाएगा minus x cube plus three x square and minus six. अब हाईएस्ट पावर यहाँ पे देखिए एक्स क्यूब है तो इसको पहले लिख लेंगे माइनस एक्स क्यूब, फिर एक्स स्क्वायर वाला लिखेंगे तो ये वाला एक्स स्क्वायर पहले आएगा, फिर ये वाला एक्स स्क्वायर यानी थ्री एक्स स्क्वायर, फिर एक्स वाला लिखेंगे माइनस एक्स, माइनस एक्स केवल एक ही है, इसके साथ कोई दूसरा नहीं है। अब इसके बाद कांस्टेंट को लिखा जाएगा plus four and minus six. अब देखिए इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं, एक्स क्यूब में तो कोई चेंज नहीं होगा, बट यहाँ पे x square and three x square add हो जाएगा, ये बन जाएगा four x square. Minus x में भी कोई चेंज नहीं रहेगा और फोर माइनस सिक्स हो जाएगा माइनस टू। तो ये है हमारा answer. Question seven, what should be added to this to get the sum as this, यानी इस पॉलिनोमियल में हम क्या ऐड करें कि ये हमें मिल जाए। तो ये क्वेश्चन जो है एग्जैक्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स जैसा है, वैसे ही हम करेंगे। हमें क्या करना है, पहले ये वाला पॉलिनोमियल लिखना है और फिर ये वाले पॉलिनोमियल को माइनस करेंगे इस पॉलिनोमियल से, तो हमारा आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो वही करेंगे जो हमने क्वेश्चन सिक्स में किया था। इस पॉलिनोमियल को पहले लिखते हैं u six minus u minus four, फिर माइनस साइन लगा के ब्रैकेट लगाएंगे, फिर u seven minus three u six minus four u square plus two bracket close. यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक है, देखिए ये जो है प्लस फोर you square है। अब हम इसका ब्रैकेट ओपन करेंगे, इसमें तो कोई चेंजेस नहीं होगा। U six minus u minus four minus u seven, फिर ये हो जाएगा प्लस थ्री you six, ये हो जाएगा minus four u square and minus two. ठीक है, अब देखिए जो हाईएस्ट पावर उसको पहले लिखेंगे, यानी सेवन वाला है हाईएस्ट पावर, तो माइनस you की पावर सेवन, फिर सिक्स वाला लिखेंगे plus u six and plus three u six, उसके बाद जो है you square है, सीधे एक ही है you square वाला टर्म, तो माइनस फोर you square ये ऐसे ही रहेगा, और फिर है यू वाला टर्म, ये है माइनस you, ये भी एक ही है तो ये भी ऐसे ही रहेगा। फिर कांस्टेंट को हम लिखेंगे माइनस फोर माइनस टू। अब देखिए इसको सिंप्लीफाइड कर फॉर्म में लिखेंगे तो माइनस you seven plus ये दोनों प्लस हो जाएंगे और आंसर आएगा इसका फोर you six. यहाँ पे भी कोई चेंजेस नहीं है, minus four u square and then minus u, और ये दोनों प्लस हो जाएंगे, ये बन जाएगा माइनस सिक्स। तो ये रहा हमारा आंसर। अब एट्थ क्वेश्चन करेंगे। देखिए इसमें लिखा है what should be subtracted from this to get the difference this. तो इसका मतलब ये है कि इसमें से हम क्या सब्ट्रैक्ट करें कि हमें ये मिल जाए। अब इसको समझने के लिए हम क्या करते हैं, एक सिंपल नंबर का एक एग्जांपल ले लेते हैं। मान लो मैं ये बोलूँ आपसे कि टेन में से हम क्या माइनस करें कि जो आंसर है वो मिले हमें एट। तो क्योंकि छोटा नंबर आप बता सकते हैं, टेन में से हम टू माइनस करेंगे तो एट मिल जाएगा। तो ये टू कैसे आएगा, ये टू आएगा टेन माइनस एट करके। ठीक है, तो यहाँ भी वही चीज़ है। तो जो हमें आंसर चाहिए उसको आंसर लाने के लिए हमें ये और ये इन दोनों पॉलिनोमियल को माइनस करना पड़ेगा।
तो पहले हम पहला वाला पॉलिनोमियल लिखेंगे y cube minus three y square plus y plus two, फिर इसको माइनस करना है ये वाले पॉलिनोमियल में, तो यहाँ पे हम ब्रैकेट लगाएंगे माइनस लगा के y cube plus two y plus one. अब इसको तो ऐसे ही लिखेंगे फिर y cube minus three y square plus y plus two, यहाँ ब्रैकेट ओपन करेंगे तो अंदर का साइन चेंज हो जाएगा, ये हो जाएगा minus y cube minus two y minus one. अब देखिए y cube and minus y cube तो डायरेक्टली आप इसको कैंसिल ही कर दिए, और ये है माइनस थ्री वाई स्क्वायर, इसके साथ और कोई वाई स्क्वायर नहीं है तो ये ऐसे ही रहेगा। अब देखिए ये y और माइनस टू वाई, ये प्लस वाई है, ये माइनस टू वाई तो माइनस हो जाएगा और आंसर आएगा माइनस वाई। अब नंबर जो बच गया है one and sorry two n minus one, तो टू माइनस वन होता है वन, तो ये जो है यही है हमारा फाइनल आंसर। अब देखिए नाइन्थ क्वेश्चन इसमें क्या लिखा है, what should be subtracted from this to get the difference as this, मतलब इसमें से हम क्या माइनस करेंगे तो जो आंसर हमें ये मिलेगा। तो यहाँ भी एट्थ क्वेश्चन जैसे ही करना है, इसको पहला वाला पॉलिनोमियल फिर माइनस करेंगे सेकंड वाला पॉलिनोमियल, ये दोनों को माइनस करना है। तो, तो हम पहले पहला पॉलिनोमियल लिखेंगे t square plus t minus seven, फिर इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो माइनस ब्रैकेट लगा के t cube then plus t square then plus three t then plus four. अब ब्रैकेट ओपन करेंगे, अंदर के सारे साइन चेंज हो जाएंगे, ये हो जाएगा t square plus t minus seven, इधर हो जाएगा minus t cube minus t square minus three t and minus four. अब देखिए हाईएस्ट पावर जो है टी क्यूब है, इसको पहले हम लिख लेंगे, साइन इसके आगे माइनस का है तो आपको आंसर में भी माइनस में यहाँ लिखना पड़ेगा माइनस टी क्यूब। इसके बाद टी स्क्वायर, देखिए ये एक टी स्क्वायर है और ये टी स्क्वायर है, लेकिन ये माइनस में है और ये प्लस में है, तो डायरेक्टली आप इसको यहाँ पे कैंसिल कर देंगे, तो टी स्क्वायर इसमें से हट जाएगा। अब देखिए प्लस टी है और ये माइनस थ्री टी है, तो one minus three minus two होता है, तो इसको माइनस करेंगे तो हो गया माइनस टू टी। अब नंबर देखिए माइनस सेवन एंड ये माइनस फोर है, माइनस माइनस प्लस होता है तो आंसर हो गया माइनस इलेवन। तो ये जो हमें पॉलिनोमियल मिला यही है हमारा आंसर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए टेंथ क्वेश्चन इसमें लिखा है मल्टीप्लाई the following. यहाँ पे दो पॉलिनोमियल दिया है, एक ये और एक दूसरा ये, और बोला है इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है। तो अब देखिए इसको मल्टीप्लाई कैसे करेंगे, पहले हम इसको लिख लेते हैं। पहले वाला पॉलिनोमियल जो कि छोटा पॉलिनोमियल है, लीनियर इक्वेशन है, इसको ब्रैकेट में लिखेंगे, फिर अगला को लिखेंगे seven x square plus two x plus one, ठीक है। अब ये लिखने के बाद अब मल्टीप्लिकेशन में क्या होगा, पहले ये थ्री एक्स पूरे इस ब्रैकेट वाले पॉलिनोमियल से मल्टीप्लाई होगा, फिर फोर अलग से इसमें मल्टीप्लाई होगा, एक एक करके हमें करना है। तो देखिए कैसे लिखेंगे, पहले हम लिखेंगे थ्री एक्स, फिर ब्रैकेट में Seven x square plus two x plus one, फिर प्लस फोर लिखेंगे, फिर ब्रैकेट में यही वाला polynomial seven x square plus two x plus one ऐसा लिखेंगे। अब देखिए ये जब मल्टीप्लाई होगा तो नंबर नंबर से मल्टीप्लाई होगा और वेरिएबल वेरिएबल से। तो थ्री सेवन ज़ा होता है ट्वेंटी वन, तो यहाँ लिखेंगे ट्वेंटी वन और एक्स इंटू एक्स स्क्वायर हो जाएगा एक्स क्यूब, ठीक है। फिर थ्री इंटू टू ये हो जाएगा सिक्स, फिर एक्स इंटू एक्स हो जाएगा एक्स स्क्वायर, फिर थ्री वन ज़ा थ्री और केवल यही एक्स है, इसमें तो एक्स है नहीं, तो ये थ्री एक्स ही बनेगा। फिर प्लस फोर सेवन ज़ा ट्वेंटी एट और साथ में ये एक्स स्क्वायर ऐसे ही रहेगा। फिर फोर टू ज़ा एट और इसका ये एक्स, फिर फोर वन ज़ा फोर, ठीक है। अब हमें क्या करना है, सेम पावर वाले जो वेरिएबल है उसको एक साथ लिखेंगे। तो देखिए एक्स क्यूब एक ही है तो ये तो ऐसे ही रहेगा ट्वेंटी वन एक्स क्यूब, इसके साथ और कुछ नहीं है। लेकिन स्क्वायर वाले दो ठो हैं, तो ये है six x square plus twenty eight x square, दोनों को साथ में लिख लेंगे। फिर एक्स वाला लिखेंगे थ्री एक्स और इसके साथ ये लिखेंगे एट एक्स। फिर कांस्टेंट टर्म बिना एक्स वाला केवल एक ही है फोर, इसके अलावा कुछ है ही नहीं, तो ये केवल फोर रहेगा। अब देखिए फिर से हम लिखेंगे यहाँ twenty one x cube, six x square और ट्वेंटी एट ये ऐड हो जाएंगे क्योंकि इनकी सेम पावर है, तो ये हो जाएगा थर्टी फोर एक्स स्क्वायर और यहाँ पे थ्री एक्स और एट एक्स ऐड हो जाएंगे, तो थ्री प्लस एट होता है इलेवन, तो ये हो गया इलेवन एक्स और लास्ट में बच गया फोर। तो ये है हमारा आंसर। देखिए अब इसको हमें मल्टीप्लाई करना है, तो यहाँ पे दो पॉलिनोमियल दिया है, five x cube plus two x को इससे मल्टीप्लाई करना है। तो पहले हम इसको लिखेंगे five x cube plus two x, इसको ब्रैकेट में लिख लेंगे। फिर अगला पॉलिनोमियल लिखेंगे three x square minus nine x plus six. अब पहले फाइव एक्स क्यूब से ये पूरा मल्टीप्लाई होगा, तो हम लिखेंगे फाइव एक्स क्यूब ब्रैकेट में आ जाएगा three x square minus nine x plus six, फिर प्लस टू एक्स, फिर ब्रैकेट में आएगा three x square minus nine x plus six, ठीक है। अब देखिए मल्टीप्लिकेशन होगा नंबर नंबर के साथ, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन और x की पावर प्लस हो जाएंगी, थ्री प्लस टू फाइव, तो x की पावर हो जाएगी अब फाइव, फिर माइनस नाइन फाइव ज़ा होता है फोर्टी फाइव, फिर x की पावर प्लस हो जाएगी थ्री प्लस वन फोर, यानी x की पावर हो जाएगी फोर, फिर फाइव सिक्स ज़ा थर्टी और x cube ऐसे ही रहेगा, ठीक है। अब यहाँ देखिए टू थ्री ज़ा सिक्स और x की पावर ये वन प्लस टू हो जाएगी थ्री, फिर माइनस टू नाइन ज़ा एटीन और एक्स और एक्स की पावर हो जाएगी टू, फिर प्लस टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व और साथ में रहेगा एक्स। ठीक है, अब देखिए, अब हम लाइन से लिखेंगे, हाईएस्ट पावर को पहले लिखेंगे, हाईएस्ट पावर फाइव है तो फिफ्टीन एक्स की पावर फाइव ऐसे ही रहेगा, then minus forty five x की पावर फोर ऐसे ही रहेगा। ठीक है, अब यहाँ क्यूब में देखिए थर्टी और सिक्स ये दोनों ही एक्स क्यूब है तो ये प्लस हो जाएंगे, थर्टी प्लस सिक्स हो गया थर्टी सिक्स एक्स क्यूब। ठीक है, अब इसके बाद स्क्वायर में देखिए माइनस एटीन स्क्वायर ये एक ही है तो हम केवल लिखेंगे माइनस एटीन एक्स स्क्वायर और लास्ट में है ट्वेल्व एक्स, तो ये भी एक ही है, इसके साथ और कोई एक्स वाला नहीं है, तो यही हमारा फाइनल आंसर। चलिए अब नेक्स्ट देखिए, ये पॉलिनोमियल को इससे मल्टीप्लाई करना है तो हम क्या करेंगे, एक एक करके करेंगे। तो देखिए ये जो है ना, यहाँ दो टर्म है, ये बाइनोमियल है, यहाँ एक दो तीन टर्म है, ये ट्राइनोमियल है। तो जनरली हम क्या करते हैं, जो, जो बाइनोमियल यानी छोट कम टर्म वाला उसको पहले लिखते हैं, ज़्यादा टर्म वाले को बाद में लिखते हैं। लेकिन ज़रूरी नहीं, आप इसको भी पहले लिख के इससे मल्टीप्लाई कर सकते हैं, दोनों में सेम ही आंसर आता है, बट ज़्यादा इजी पड़ता है, इसलिए हम क्या कर रहे हैं, पहले लिखेंगे पी क्यूब प्लस वन इसको ब्रैकेट में, उसके बाद ये वाला लिखेंगे P four minus five P square plus three. अब देखिए पहले पी क्यूब ये पूरे में मल्टीप्लाई होगा तो ये बन जाएगा पी क्यूब ब्रैकेट में P four minus five P square plus three, फिर प्लस वन ब्रैकेट में P four minus five P square plus three. अब देखिए पी क्यूब यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा पी की power seven, three plus four seven होता है, माइनस फाइव, यहाँ पी की पावर थ्री और टू ऐड हो जाएंगे तो हो जाएगा five, then plus three P cube. ठीक है, अगले में यहाँ वन का मल्टीप्लिकेशन करना है, आप किसी भी नंबर में या वेरिएबल में वन से जब मल्टीप्लाई करते हैं उसमें कोई चेंज नहीं आता, तो ये एज it is आ जाएगा P four minus five P square plus three. अब इसको अरेंज करके लिख लेते हैं, पहले हाईएस्ट पावर लिखेंगे पी सेवन, फिर माइनस फाइव पी फाइव, इसके बाद पी फोर आएगा फाइव के बाद, तो ये होगा प्लस पी फोर, फिर आएगा पी क्यूब यानी थ्री पी क्यूब, फिर स्क्वायर वाला माइनस फाइव पी स्क्वायर और लास्ट में है थ्री। देखिए इलेवेंथ क्वेश्चन यहाँ दिया पी एक्स और क्यू एक्स दो पॉलिनोमियल है और हमें फाइंड करना है पी एक्स क्यू एक्स, यानी पी एक्स और क्यू एक्स को मल्टीप्लाई करना है हमें। तो सिंपली मल्टीप्लिकेशन ऑफ पॉलिनोमियल है, तो पहले हम ये वाला लिखेंगे।
Two x cube minus three, फिर अगला पॉलिनोमियल ये है x cube plus seven x plus three. तो पहले हम टू एक्स क्यूब से मल्टीप्लाई करेंगे, two x cube multiply x cube plus seven x plus three, फिर माइनस थ्री से करेंगे x cube plus seven x plus three. यहाँ पे एक मिस्टेक है, इसको हम करेक्ट कर लेते हैं। ये एक्चुअली टू एक्स क्यूब है, गलती से स्क्वायर लिख दिया था, ठीक है। अब चलिए मल्टीप्लाई करेंगे, तो जब मल्टीप्लाई करेंगे तो टू तो ऐसे ही रहेगा, एक्स क्यूब एक्स क्यूब दोनों की पावर ऐड हो जाएगी, ये बन जाएगा एक्स सिक्स, ठीक है। फिर प्लस टू सेवन ज़ा फोर्टीन होता है और यहाँ एक्स की पावर ऐड होगी तो ये बन जाएगा एक्स की पावर फोर, थ्री प्लस वन हो गया फोर, ठीक है। अब फिर टू थ्री ज़ा सिक्स और साथ में रहेगा एक्स क्यूब, ठीक है। इधर देखिए ये है माइनस थ्री से, तो थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, इसमें कोई चेंज नहीं आएगा, बस ये माइनस का साइन आ जाएगा थ्री एक्स क्यूब, ठीक है। क्योंकि यहाँ माइनस साइन है और ब्रैकेट ओपन करेंगे और थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे तो अंदर के सारे साइन चेंज हो जाएंगे, यानी सारे माइनस बन जाएंगे। ये बनेगा माइनस थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन एक्स और ये थ्री थ्री ज़ा नाइन, तो माइनस का नाइन रहेगा, ठीक है। अब इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं, two x six plus fourteen x four, इन दोनों में कोई चेंज नहीं आएगा क्योंकि ये सिंगल ही टर्म है। लेकिन एक्स क्यूब देखिए यहाँ माइनस हो जाएगा six x cube minus three x cube, तो इसको हम लिखेंगे थ्री एक्स क्यूब, फिर माइनस ट्वेंटी वन एक्स में कोई चेंज नहीं, फिर माइनस नाइन में कोई चेंज नहीं, तो ये है हमारा फाइनल आंसर। चलिए देखिए ये लास्ट क्वेश्चन है इस एक्सरसाइज का, ट्वेल्थ क्वेश्चन इसमें लिखा है if P U फिर क्यू यू फिर are you, ये तीन पॉलिनोमियल हैं और उसमें लिखा क्या है, then find the degree of P U multiply Q U multiply R U, यानी अगर ये तीनों पॉलिनोमियल को मल्टीप्लाई हम कर देंगे तो जो फाइनल आंसर होगा उसकी डिग्री क्या होगी ये पता करना है। तो देखिए क्योंकि ये क्वेश्चन में केवल डिग्री पूछा है, हमें ये नहीं पूछा कि इन तीनों को मल्टीप्लाई करने से फाइनल आंसर क्या आएगा। तो हम अब क्या करें कि पूरा मल्टीप्लाई करने की हमको ज़रूरत नहीं है, केवल डिग्री हम पता कर सकते हैं। डिग्री पता करने का देखिए तरीका क्या है, ये इजी और आसान तरीका है, पूरा मल्टीप्लाई नहीं करना है आपको इसमें डिग्री पता करने के लिए। तो हमें क्या करना है, जो भी पॉलिनोमियल उसका पहला टर्म लेना है, जैसे ये है you square है ना, फिर ये you square और ये यू, तो सभी के पहले टर्म को यहाँ लिख लो you square और इसको मल्टीप्लाई करो you square into you. तो जब मल्टीप्लाई करेंगे तो यू की पावर ऐड हो जाएगी two plus two plus one, तो कितना हो गया, ये आ रहा है यू की पावर फाइव। तो जब आप तीनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो हाईएस्ट पावर जो यू की रहेगी वो रहेगी फाइव, इसलिए इस पॉलिनोमियल का डिग्री है फाइव। तो इसका जो फाइनल आंसर है, the degree of the this given polynomial is five.